लप्पू सी शकल झींगुर सा छोरा हड्डीन को ढांचो है इतना खावे है यू फिर भी सूखता जा रहा हो पता ना जन कहाँ जाएगा। उड़ मत जाइए भैया। देखना Mithlesh जी आपको भी इंस्टाग्राम पे प्यार हो जाएगा। हम ऑनलाइन करेंगे ही क्यों हमारे पति ना? कभी तो कहते हैं वायरल आंटी कभी कहते हैं लप्पू आंटी लप्पू सचिन वाली आंटी झींगुर वाली आंटी। मेरी नज़र में तो सचिन को मैं पति मानती ना हूँ को। अरे हिंदुस्तानी पति को रख रही है तो भैया जब चार साल से तुम मिल रहे तो जब तक क्यों ना रखो?
एक देशद्रोही महिला का समर्थन कभी भी हम नहीं करेंगे। एक चरित्रहीन महिला को कभी भी हम ये नहीं कह सकते कि वो सही है। अगर वो पाकिस्तान से ना होती और वो हिंदुस्तान की होती तो इनके मुंह पे जूते बाज रहे होते, आज ये ऐसे मौज नहीं ले रहे होते।
सनी देओल ने तो नल उखाड़ो। हम कह रहे हैं वो हत्ते की कीला ही निकाल लावे जाके पहले। मूवी तो जब बना लेगो पहले एक बार चलो तो जाओ तू।
करवा चौथ के दिन किसी महिला से टाइम मांगना कि बैठिए इंटरव्यू दीजिए बात कर लीजिए थोड़ा बहुत मुश्किल होता है, लेकिन हमारी वायरल Mithlesh Bhati जी का दिल बहुत बड़ा है, इसलिए उनसे पूछने पर उन्होंने एक ही बार में हाँ कर दिया और मुझे बुला लिया। गीता जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है ABPLIVE पर।
थैंक यू जी।
सबसे पहले तो ये जानना चाहूंगी, वायरल होने के बाद हम करीबन हो गए चार पांच महीने बाद मिल रहे हैं, कितनी जिंदगी बदल गई है?
बहुत ज़्यादा चेंजेस आए हैं। कहते हैं ना कि ना खाने का टाइम ना सोने का टाइम, भैया बहुत कुछ सिस्टम चेंज से हो गया है।
सेलिब्रिटी वाली फीलिंग?
हाँ मुझे तो ना आती, लेकिन लोग बाग कहते हैं कि हाँ भाई वो जा रही फ़ोटो खिंचवा लो मैडम जी, तो तो आती है थोड़ी सी देर के लिए ना, तो फिर गांव में जाके काम में वही हो जाए जैसे पहले रहे हैं हम।
किस नाम से लोग आपको पुकारते हैं? आपके जो फैन बन गए हैं किस नाम से पुकारते हैं? lappu sa sachin ही कह देते हैं या कुछ और नाम आया है?
वो कभी तो कहते हैं वायरल आंटी, कभी कहते हैं लप्पू आंटी, कभी कहते हैं लप्पू सचिन वाली आंटी, झींगुर वाली आंटी, ये नाम है भैया मेरे आजकल तो। भाभी कहते हैं बहुत से, लप्पू भाभी, वायरल भाभी, ऐसे बुलाते हैं अब।
आज लेकिन एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, बहुत खूबसूरत लग रही हैं आप। ये चहक और ये मुस्कुराहट, क्या राज है?
थैंक यू <laughs> भाई आज त्योहार है, अपने पतियों के लिए सज संवर के बैठे हैं तो क्यों ना चहकेंगे भैया। भाई पति की लंबी उम्र के लिए जब दुआ मांग रहे हैं तो चहकना तो बनता है ना।
कहते हैं कि औरतों को बहुत टाइम लगता है तैयार होने में, आ, हमेशा एक कंप्लेन रहती है हस्बैंड की, आपके साथ ऐसा होता है?
नहीं, मेरे तो सीधे से तैयार हो लूँ तो भी कुछ नहीं कहते, ना हूँ तो भी कुछ नहीं कहते।
अच्छा एक और चीज़, आप अपने पति के लिए करवा चौथ रख रही हैं, आपकी पड़ोस में सीमा भाभी रहती हैं, आ, कह रही हैं कि आ, वो भी बता रही हैं कि आज वो भी करवा चौथ रख रही हैं। क्या लगता है कि हिंदुस्तानी पति के लिए रख रही हैं pakistani पति के लिए?
देखिए मेरी नज़र में तो सचिन को मैं पति मानती ना हूँ वाको।
अरे हिंदुस्तानी पति को रख रही है तो भैया जब चार साल से तुम मिल रहे तो जब तक क्यों ना रखो? है कोई प्रूफ? क्या अब आके यहाँ karwa chauth पाखंड बिखेरना बंद कर दे पब्लिक? बेकार की बात है ये। रख रही होगी जाकू रख रही होगी हमें ना पता।
अच्छा गीता जी, आप कहीं ना कहीं Mithlesh जी की बैकबोन रही हैं। वायरल होने के वक्त से, वायरल होने के बाद और अभी भी आप लोग की जो बॉन्डिंग है एक सिस्टर वाली, वो सभी ने देखी है। कितनी ज़िंदगी बदल गई है और आपको क्या लगता है लोग आप इनकी इस वायरल वीडियो को किस नज़र से देखते हैं आप?
देखो, लगभग 80 परसेंट लोग अच्छी नज़र से देखते हैं। 20 परसेंट लोगों का तो कहते हैं कि उनका तो ना तो खुद का अपनी लाइफ में उनका कुछ होगा नहीं, तो वो दूसरे को भी कोई इज्जत नहीं देना जानते। जो कल तक लो, लोग हमें धमकी देते थे और मानहानि और पता नहीं क्या क्या बकवास करते थे, आज वो लोग हमसे मिलना चाहते हैं। एपी सिंह, अभी हम दिल्ली भी गए थे तो वहाँ हमें पहले से ही एपी सिंह भाई बैठे पाए और हमें देख के थोड़ा सा मुँह लटक गया उनका, क्योंकि जहाँ एक व्यक्ति चाहता हो कि बस मैं ही शान बना रहूँ, वहाँ अगर दूसरा उनसे भी बड़ा, कहते हैं ना शेर पे अगर सवा शेर आ जाए तो शेर को झुकना पड़ ही जाता है, तो तोते उड़ जाते हैं।
तोते उड़ जाते हैं।
सच्चाई से डर सबको लगता है। सच बोलने के लिए बहुत बड़ी हिम्मत चाहिए। हमें कोई पॉपुलैरिटी नहीं चाहिए थी, ना हम पॉपुलैरिटी के भूखे हैं, ना आज ना पहले। हमने पहले भी वही सच्चाई का साथ दिया, आज भी सच पे खड़े हैं और अपने सच पे अडिग खड़े हैं, अंतिम सांस तक सच पे खड़े रहेंगे। ये हमारा आपसे, आप वर्षा पहले भी आई हो, आपको पता है कि हमारे वर्ड वही थे जो आज हैं और हमेशा वही रहेंगे। एक देशद्रोही महिला का समर्थन कभी भी हम नहीं करेंगे। एक चरित्रहीन महिला को कभी भी हम ये नहीं कह सकते कि वो सही है। किसी के भी घर में जो ये कहता हो कि मैं मानता हूँ तो उस वो अपने कलेजा पे हाथ रखे, क्या सच में अगर उसके घर में ये घटना कभी भी घट जाए, जो कभी नहीं होनी चाहिए, एक दुश्मन के घर में भी ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए। मैं ये मानती हूँ, एक महिला हूँ, जब जिसके घर में घटनाएं होती हैं ना, और जब मैं उनके फैसले कराती हूँ, उनके सुलह कराती हूँ, उन केस में पुलिस की हेल्प करती हूँ, तो मेरे को पता है कि परिवार पे क्या बीतती है। अगर वो पाकिस्तान से ना होती और वो हिंदुस्तान की होती तो इनके मुंह पे जूते बाज रहे होते, आज ये ऐसे मौज नहीं ले रहे होते पूरे गांव का गांव आके। और इसको ये मैं मानूंगी कि ये एक बड़ी खुशनसीबी मान लो इसकी, जब तक सरकार कोई डिसीजन नहीं लेती तब तक जो ये मलूक बन के उड़ रही है ना, मलूकाई को कोई ना चाटे भैया, हमें गांव के लोग, मलूक तो कितनी हो जाओ गुण होने चाहिए, मलूकाई ये कोई धर के ना चाटे, ऐसी मलूकाई सड़कन पर बिखरी डोले, मलूकाई ने ना देखे यहाँ, यहाँ देखें आदमी सर्वगुण संपन्न हो।
और सर्वगुण संपन्न वही महिला होती है, अपने पति के साथ भी खुश रहे, अपने बच्चों के साथ भी खुश रहे, अपने माँ बाप और सास ससुर के मान को अपने सर के ऊपर लेके चले, ताज बना के लेके चले। वो महिला हिंदुस्तानी नारी में होते हैं वो गुण। और यही कारण है कि हम भारतीय संस्कृति को मानते हैं और मानते रहेंगे। लेकिन आज हमसे वो लोग, चाहे तो वो हमारी पॉपुलैरिटी देख के, हम तो ना माने, हम तो पहले भी ऐसे ही है, आज भी ऐसे ही हैं। घर में खाना बना के जाएँ, जब कहीं बाहर को पॉपुलर जो बुला में है ना लोग हमें सम्मानित करने के लिए, जब जामे पहले घर के चौले चूका और सबरे काम ने निपटाए के, रोटी बनाए के, हम मियाँ जी नाराज़ ना हो जामे, उनको खाना बनाएँगे, सारे काम निपटाएँगे, तब घर से बाहर जाते हैं। वही काम Mithlesh करती है। हम सज सवर के पलंग पे बैठे बैठे या नाच नाच के वीडियो बनाने को काम ना है हम पे, हम पे घर के काम है, हम पे ज़िम्मेदारी है।
जो चीज़ एड ऑन हो गई है वो है अब आप सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बन गई हैं, वीडियो बनाती हैं, ट्रेंडिंग वीडियोस पे टॉपिक आपके रहते हैं, ये ख्याल कैसे आया?
ये जब से मैनेजर हमारी भावना है, उन्होंने बताना शुरू किया, क्योंकि जब हमें पता नहीं था तो सीधी सी बात है फ़ायदा और लोग उठा रहे थे। अब उन्होंने बताया तो फ़ायदा मैं भी उठा लूँ थोड़ा सा भाई, कुछ तो करना चाहिए। जब सबने उठायो, मीडिया ने उठायो, यूट्यूबर ने उठायो, तो वो कह रही हैं अब आप भी उठाओ। तब वो वीडियो वगैरह रोस्ट के लिए और वैसे बनवाती हैं, मैं बनाती हूँ अपने इंस्टाग्राम चैनल पर, जैसे वो कहती हैं वैसे मैं करती हूँ। और रोस्ट तो मैं वैसे,
रोस्टिंग में मज़ा आ रहा है?
हाँ रोस्टिंग में बड़ा मज़ा आवे, कमेंट भी पूछते हैं लोग बाग, और बहुत से तो ऐसी ऐसी भाषा भी लिख देते हैं, कह रहे लालाओ जन्म तो तुम्हें भी तुम्हारी माँ नहीं दियो होगा, बाप ने तो ना पैदा करे होंगे। तो तनक संभल के लिखे करो। और दूसरा एक पूछ रहा हो क्या मैडम आपने आशा का जॉब छोड़, आशा की नौकरी ना छोड़ूं भैया, मैं अब भी कर रही हूँ। अभी चार दिन पहले भी पूरी रात जग के आई हूँ अस्पताल में। सेलिब्रिटी बन के घर में ही ना रहूँगी, काम सबरे देखने हैं मुझे, ना अपने वाह छोड़ूँगी ना या छोड़ूं।
आशा सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, ये हो गया पूरा।
बिल्कुल। अभी आशा वर्कर का भी काम स्टार्ट है और ये भी सोशल मीडिया वाला भी है, घर का भी स्टार्ट है।
सोशल मीडिया पर जहाँ पे जेंजी शब्द फेमस होते रहते हैं, अब आपकी डिक्शनरी भी फेमस हो रही है। लोग Mithlesh Bhati के बोल बोल रहे हैं, जैसे लप्पू का स-, lappu sa sachin वायरल हुआ था, झिंगुर सा लड़का। अब आज किसको रोस्ट करने वाली हैं, बताने वाली हैं? देखिए सामने हमारे बैठ खड़े हुए हैं, उन्हें उनके लिए कुछ कह दीजिए।
ये भैया नाम बताइए भैया अपना तन्नक। इंद्रजीत, इंद्रजीत है कहाँ इंद्रजीत में है? लप्पू सी शकल, झींगुर सा छोरा, हड्डी का ढांचो है, इतना खावे है यू फिर भी सूखता जा रहा हो, पता ना जन कहाँ जाएगा। उड़ मत जाइए भैया, बार बढ़ा रखे हैं रीछ से, बता जन कहाँ करेगो, कारो पीरो हुआ रहे रात दिना। सुधर जा तन्नक, सपा भी रह लेकर भाई मेरे, डरे ना डरे कोई अंधेरे में तो ते है भाई।
अभी वो बैग उठा के ना लेकर चले जाएँगे, काम बंद कर देंगे। कई लोग फिर आपकी इन बातों से बुरा भी मान जाते हैं, तो फिर उनको थोड़ा मनाने के लिए आप कुछ Mithlesh Bhati के मुंह से अगर कोई अच्छे शब्द सुनना चाहे, तारीफ में कुछ कह दीजिए आप।
देखो भाई, इंद्रजीत भैया बड़े मेहनती आदमी हैं, पेंटिंग को काम कर रहे हैं हमारे यहाँ। बाकी सकल सूरत या रंग रूप मायने ना रखे। और ये जो हड्डीन को ढांचो वाँचो यू तो आदमी जब सूखो सा रहे तो कहते रहे गामन में कि लंबो हैगो तो सरकंडो के छराए किसी टांगन को, के लप्पू है के झींगूर है के
सरकंडे जैसो
सरकंडे जैसे, ये क्या होता है?
सरकंडा होता है लकड़ी खेतों में।
सरकंडे नहीं, बांस वजवा के हो में सरकंडे जो बोंगे बने ना, भूस जिसमें भूसा रखा जाता है वो सरकंडे हो हैं, उनमें सरकंडे से ही बोंगो बने, तो वो लंबे लंबे हों।
हाँ लकड़ी तो बोंगे बने। बहन तो वो लकड़ी हो।
लकड़ी तो अब ये लकड़ी ऐसी सरकंडे तो सरकंडो ही हो, वहाँ पे छिलका से आवे उन्हें उतारे, वहाँ में अंदर लकड़ी रहे, बांस की सी लकड़ी।
और भैया देखो हड्डीन को ढांचो मैं कितना ही खवा ले, घर खा लियो याने, पर यू बाहर को नहीं आयो बंदो कि जितना खाएगो कहें कि मोटी ने घर खा ना, पतरी ने घर खायो मोटी के सिर आयो। तो जो इनके कैटेगरी के हो ना वो खूब खामे, और मोटा आदमी जरा सो खा ले भैया ये पूरे घरे खा गो।
हाँ ये तो है।
तो ये वाला सीन रहे घरन में गामन में कि इतना खावे लेकिन यूं नहीं उभरेगो। और मोटो जरा सा लेके बैठ जाओ, थाली पे फोकस करो भैया कितना लेके बैठो है, दो रोटी खा ली के चार खा ली, you scene रहे मोटे आदमी के संग बेचारे के।
अच्छा, मूवी आ रही है उनकी अगले साल तक मुझे लगता है तैयार होके बड़े पर्दे पर भी आ जाएगी, मौका मिलेगा तो देखेंगी।
किसकी आ रही है?
सीमा
क्यों सचिन जाएगा का पाकिस्तान में? वो हत्ते ही उतार लावे जाके बाजी पाकिस्तान ते। सनी देओल ने तो नल उखाड़ो, हम कह रहे हैं वो हत्ते की कीला ही निकाल लावे जाके पहले, मूवी तो जब बना लेगो पहले एक बार चलो तो जाओ उसको।
नहीं, मूवी वो बना रहा है ना अमित जानी, तो देखो वो मूवी जो बना रहा है, हमने तो उससे पहले भी कहा और हम फिर कह रहे हैं, ऐसी मूवी देखने का, ऐसी मूवी देखने
अमित फ्लॉप होगी फिर।
फ्लॉप ही होएगी, कौन देखेगा भाई?
का टाइम ना ना फ्लॉप हो, उसकी मूवी फ्लॉप हो तो भाड़ में जाए, ना हो तो भाड़ में जाए। हमारा सीधा सा मतलब था कि भाई देश में ऐसी मूवी बनाओ, ऐसी चीज़ें बनाओ। अभी देखो जवान बनाई उसने शाहरुख खान ने, मुझे इस चीज़ से कोई फ़र्क ना पड़ेगा कौन कर रहा है कौन नहीं कर रहा। हम मूवी देखने जाते नहीं हैं, लेकिन अगर अच्छी होती है, सनी देओल की मूवी हम देखने गए पूरे ग्रुप के साथ, हम सारी पूरी फैमिली गदर टू हम देख के आए, एंजॉय करने लायक थी और एक मैसेज भी था, लेकिन सही चीज़ों के लिए मैसेज था।
गदर टू बढ़िया थी।
दूसरा, एक जवान जो मूवी बनी उसमें भी एक मैसेज था। मायने ये नहीं रखती है कि किसने बनाई, उसमें एक मैसेज था कि भाई आप पाँच साल के लिए बंध जाते हो, जब आप किसी को वोट दें तो सोच समझ के वोट दें। तो उसमें मैसेज था देश की पूरे जनता के लिए, आवाम के लिए। ऐसी मूवी बनाने पर अच्छा लगता है कि हाँ हमारे देश के लिए कोई मैसेज है। अब ऐसी मैसेज कहाँ लाएगो कि जो भगा के लाएगो या नहीं, तो क्या शिक्षा दोगे आप?
अच्छा, आपको ना रोस्टिंग लाइन में अब आ गई हैं तो आपको एलविश यादव, कैरी मिनाटी, इन सबसे जोड़ा जा रहा है। कैरी मिनाटी से तो आप मिली?
हाँ बिल्कुल मिली हूँ।
आपकी आपके जवाब सुन के आप जिस लहजे में जवाब देती, क्या कहा कैरी मिनाटी ने आपको?
कुछ नहीं, भैया ने तो लास्ट में मेरे से यूँ कहा, मैं कहूँ क्या, सारा चूस लिया। वैसे कैरी मिनाटी रोस्ट बहुत करते हैं, लेकिन बंदा बड़ा अच्छा है, दिल का साफ और बहुत अच्छा बेटा है, हकीकत में ये मैं दिल से कह रही हूँ।
बहुत अच्छा बहुत बहुत अच्छा बच्चा है।
मैं तो जरा सी देर के लिए क्या मिली, मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरी फैमिली मेंबर ही है, बिल्कुल परिवार का हिस्सा है।
अच्छा, आखिरी सवाल यही है, क्योंकि आज आपका दिन है, आप लोगों का त्यौहार है, करवा चौथ है, तो घर गृहस्थी में महिलाएँ किस तरह से इस पर्व को खुशी के साथ अपने पार्टनर के साथ मनाएँ, इस पर कुछ टिप्स दे दीजिए। और आपको क्या तोहफा मिलने वाला है आज, वो भी बता दीजिए।
देखो भैया, मेरा तो कलुआ तोहफा ना देखो,
तोहफा देने वाले तो हम हैं,
<laughs> मेरी तो पार्टनर ये है आधे की, आधे में वो है आधे में ये है, तो मुझे तो तोहफा ये देंगी, जो भी देंगी वो तो तोहफा ना दें, वो बेचारे बहुत सीधे आदमी है। रही अपने घर में प्यार से मनाएँ, क्योंकि ये साल में एक बार आता है और सबसे मेन चीज़ पतियों के लिए है।
सब उनका ही है।
तो भैया ज़्यादा शॉपिंग ना करके थोड़े में हाथ चला लें, क्यों बहुत तगड़ी शॉपिंग करवा चौथ की शॉपिंग भैया आदमी इनकी बेचारे इनकी चांदन ने गंजी करे दे। वीडियो <laughs> देख रही मैं तो सुबह ते ही कि पच्चीस हज़ार की कि तीस हज़ार की, अरे इतना क्यों करनो, सभी चीज़ नहीं पहनोगी, कभी कभी पुरानी भी पहन लियो, जाकी जैसी घर की स्थिति है,
नहीं, पुरानी की ज़रूरत ना होती है, हर महिला के पास सारी चीज़ें होती हैं।
है ना, सभी चीज़ रहती हैं। प्यार से मनाएँ अपने घर में, सुख और शांति से मनाएँ, जो है उसमें मनाएँ, थोड़ा है थोड़े में खुश रहें, ज़्यादा है ज़्यादा में खुश रहें भैया। तो भैया सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है मेरी, क्या वीडियो पूरी देखियो और अच्छे से और गौर से देखियो, और अपने पति को जरूर सम्मान करे करो भैया, बुढ़ो हो जवान हो, अच्छा हो बुरा हो, पति पति हो। जो थोड़े हटके हैं ना पति, जो पत्नी को सम्मान ना करे, उनसे भी यूँ मेहरबानी करके कि अपनी पत्नी को भी ध्यान रखें और उन्हें भी सम्मान दें। बहुत से आदमी औरतों ने समझे ना, सिर्फ पैर की जूती से ज़्यादा कुछ नहीं समझते। तो मेहरबानी करो और सुधर जाओ।